शाम नौकरी से वापसी पर बोजल कदमों से घर आया काम की ठकन से पूरा बदन दुख रहा था आते ही अपने बिस्तर पर लेट गया कमरे में लेटा देख कर अब्बू फॉरन कमरे में आये और अहवाल पूछा ठकावट के 22 मैंने उखडे लहजे से जवाब दिया अब्बू जेरेलब दुआ देते वापस लोट गए थोड़ी देर बाद कमरे में बेगम आई तो मैंने पूछा बच्चे कहा है बहुत ठका हुआ हूँ अपने जिगर गोशों को देखूंगा तो सारी ठकन उतर जाएगी बेगम फॉरन सहन में खेलते नन्ने मुन्ने बच्चों को ले आई जो आते ही मुझ से लिपट गए मैं भी बच्चों के चहरे देख कर अपनी सारी ठकन भूल बैटा अपनी शफकत पद्री उन पर निचावर करने लगा लेकिन चंद लमों बाद ही वालिब मौतरम का जुरियों भरा चहरा आँखों के सामने घूमने लगा के वो भी शफकत पद्री से मजबूर अपने बेटे को देखने आये थे अपनी उलाद को देखने अपनी शफकत पद्री निचावर करने लेकिन मेरी बेरुखी के बाइस वो मेरे पास बैट न सके इतना सोचते ही मेरी आखों के सामने अंधेरा चाने लगा दम सीने में घुटता महसूस होने लगा बच्चों को छोड़ा और दोड़ता हुआ वालिदे मौतरम के कमरे में जा पहुँचा जो अपनी चारपाई पर लेटे ना जाने किन सोचों में गुम छत को देखे जा रहे थे मैं उनकी चारपाई पर उनके कदमों में जा बैठा और उनकी ठांगे दबाने लगा अबू फॉरण उठे और मुझे सीने से लगा लिया ना जाने क्यूं हम बाब बेटा फूट फूट कर रोने लगे मैं तस्लीम करता हूँ कि ऐसी राहत मुझे पहले कभी नहीं मिली जो बाब के सीने से लिपट कर मिली दोस्तों हम अपने पैसों से सब कुछ खरीच सकते हैं सिवाए माबाप की खुशियों के पैसा तो हमारे माबाप ने भी सारी जिन्दगी कमाया और हस्ते हस्ते हम सब पर लुटा दिया ये जानते हुए भी कि वो कल बूड़े हो जाएंगे लेकिन अपने बुड़ापे के लिए कुछ ना बचाया आप सबसे दर्फास्त है के चंद लम्हें अपने माबाप के पास बैट जाया करो उन से दुख सुख की बातें शफकत के साथ कर लिया करो यकीन करो दुनिया और आखरत में फलाह पा जाओगे इस तहरीर को इतना शेयर करें जितना अपने वालदें से प्यार करते हैं